Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो भी है गेंदे के फूल। तो गेंदे के फूल घर पे किस तरह से बनाएं, तो ये मैंने कौन से वाली ली है, प्लास्टिक वाली पन्नी ली है जो हम कवर चढ़ाते हैं नोटबुक बुक पेन पे, तो वो ही लिए है और पहले से यूज की हुई है नोटबुक पे चढ़ाई हुई वो ही मैंने ली है। और इसका मैंने क्या किया, इस तरह से लंबाई में कट करके और इस तरह से तीन से चार बार मैंने फोल्ड कर लिया और इस तरह से फोल्ड करके और फिर हम इस पर बीच में पिंचिंग लगा देंगे, पिंचिंग लगा देंगे और फिर बाद में इसको सर्कल में इस तरह से कट कर देंगे। सर्कल में कट करके और फिर बाद में इस पर हम बिल्कुल बारीकी से छोटा छोटा इसमें कट लगाएंगे गाइस। तो गाइस मैं जैसे सादा पन्नी आती है, सब्जी हम लेके आते हैं, उस पन्नी का भी बना के आपको बताऊंगी, बहुत ही अच्छा बन के रेडी होएगा। आप सादा पन्नी जो सब्जियों की होती है उसका भी बना सकते हो, बहुत ही अच्छा बन के रेडी होएगा। और आप जैसे बांदरवाल हो गया, यानी तोरण भी बोलते हैं उसे, और कई तरह से सजावट में इसको यूँ ले सकते हो। आप सभी को पता है कि दिवाली आ ही गई है, तो दिवाली पे इस तरह की सजावट आप बना सकते हो घर पे। तो जैसे हम ओरिजिनल लेते हैं तो वो तो क्या होता है कि मुरझा जाते हैं, लेकिन जो ये बनाओगे तो आपके बिल्कुल मुरझाएंगे नहीं और दिखने में बिल्कुल ऐसे लगेंगे जैसे आप जैसे आर्टिफिशियल नहीं है, ओरिजिनल है, इस तरह के दिखने में लगेंगे और अच्छे भी लगेंगे। आपके घर को अच्छे से आप डेकोरेट कर सकते हो इस तरीके से। तो गाइस मैंने एक बार तो आपको बना के बता दिया है, दोबारा से मैं इस तरह से बना के बता दे रही हूँ ताकि आपके अच्छे से समझ में आ जाए। तो उसी तरीके से मैंने इसको फोल्ड किया है और इसको सर्कल में कट कर लिया इस तरह से। और फिर बाद में हम छोटा छोटा बारीक बारीक सा इस पर कट लगाएंगे, निशान लगाएंगे और इस तरह से कट लगा के और फिर हम क्या करेंगे, हाथों से इनमें जो बारीक बारीक हमने कट किया ना पन्नी का, तो हाथों से इस तरह से मसल मसल के और इसको पूरा इस तरह से कर लेंगे। तो ये क्या होगा, बिल्कुल इस तरह से हो जाएगा, गेंदे के फूल की तरह बन जाएगा। तो ये हमने बारीक बारीक कट कर लिया है इस पर और फिर बाद में हाथों से इसको पन्नी को हम इस तरह से मसलेंगे उंगलियों के फिंगर के बीच में, तो क्या होगा, खिल जाएगा, पूरा फूल खिल जाएगा इस तरह से, गेंदे का फूल जैसा बन जाएगा। तो ये देखिए बिल्कुल हमारे Marigold फ्लावर बन के रेडी हो गए हैं गाइस, मैंने ये बता दिया आपको। और अब मैं जैसे सब्जियों की पन्नी आती है उसका बनाना बताऊंगी। तो मैं वाइट और जैसे ऑरेंज कलर के गेंदे के फूल बना रही हूँ, तो मैं वाइट कलर में भी बना रही हूँ। तो ये सब्जियाँ हमारे आती हैं या ग्रोसरी का सामान आता है, कुछ भी आता है, तो उसकी मेरे पन्नी रखी हुई है, तो उसकी मैं बनाने वाली हूँ गाइस। तो आप कौन सी भी छोटी बड़ी कौन सी पन्नी ले सकते हो और इस तरह से आप इसको कर लीजिए पन्नी को एक साइड से, और फिर बाद में और इसके पीछे का हिस्सा कट कर लूँगी और आगे का कट कर लूँगी। और फिर बाद में हम क्या करेंगे, ये बड़ी साइज़ की पन्नी है तो इसको हम इस तरह से कट कर लेंगे, हिस्सों में पार्ट में कट कर लेंगे, चार से पाँच पार्ट में मैं इसको कट कर लूँगी।
और इसके बहुत सारे फ्लावर बन के रेडी हो जाएंगे, ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं। लास्ट टाइम में भी आपने जैसे आपके पास कुछ सजावट करने का नहीं है तो फिर आप इस तरह से आप पन्नियों का बहुत ही अच्छा सा बांदरवाल बना सकते हो, तोरण बना सकते हो। सजावट के लिए इस तरह की आप बहुत सारे फ्लावर बना सकते हो और अपने घर को बहुत ही कई तरीके से सजा सकते हो। तो ये जो मैं फ्लावर बना रही हूँ उसको मैं तोरण बनाने वाली हूँ और किस तरह से अपने घर को डेकोरेट करने वाली हूँ वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। इनको किस तरह से मैं यूज़ लेने वाली हूँ ये भी आपको मैं अगले वीडियो में बताऊंगी। तो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं इनको किस तरह से अपने घर को डेकोरेट करूंगी आपको मिल सके इस तरह का वीडियो। और जैसे दिवाली नहीं आएगी उससे पहले आपके साथ मैं शेयर कर दूंगी, तो आप भी अपने घर को सजा सको और ये फ्लावर बना के रख लीजिएगा। और मैं किस तरह से सजाने वाली उस तरीके से आपको भी आइडिया मिल जाएगा। और ये आइडिया तो मिल ही गया होगा कि आपके पास इस तरह के Marigold के फ्लावर ना हो तो आप इस तरह से घर पर बना सकते हो और अपने घर को सजा सकते हो गाइस। तो यही मैंने किया है, इसको फोल्ड कर लिया और फिर बाद में गोल सर्कल में कट कर लिया और फिर बारीक बारीकी से हम इस तरह से कट कर देंगे तो ये हमारा फ्लावर बन के रेडी हो जाएगा। तो देखिए गाइस इसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक कट कर दिया है और फिर बाद में हम फिंगर से इसको क्या करेंगे, बिल्कुल इस तरह से मस लेंगे और ये फिर बाद में बिल्कुल खिल के ये फ्लावर बन जाएगा, बिल्कुल खिला खिला फ्लावर बन के रेडी हो जाएगा। तो बहुत ही आसान है, आप सब्जियों की पन्नियों का भी बना सकते हो या नोटबुक बुक पे हम कवर चढ़ाते हैं उसका भी आप बना सकते हो। तो कई तरीके से आप प्लास्टिक की पन्नियों के ये फ्लावर बना के रेडी कर सकते हो, बहुत ही आसान तरीके से बन के रेडी हो जाते हैं और बहुत ही अच्छे बनते हैं। और आर्टिफिशियल फ्लावर है जो मुरझाते भी नहीं है, ख़राब भी नहीं होते हैं और आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हो, बहुत ही ईजी है गाइस। तो इसको मैं किस तरह से यूज लेने वाली हूँ, अपने घर को किस तरह से डेकोरेट करने वाली हूँ, वो वीडियो भी आपको जल्दी मिलने वाला है। और और भी मैं बहुत ही अच्छे अच्छे जैसे लास्ट मिनट पे अपने घर को किस तरह से डेकोरेट करें वो आइडिया भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी गाइस। तो आप अपने वीडियो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मेरे को और भी ज़्यादा मोटिवेट हो और, और भी अच्छे आपके साथ मैं वीडियो शेयर करूँ। तो देख सकते हो गाइस ये ऑरेंज और मैंने वाइट वाले दो तरह के फ्लावर बना के रेडी किए हैं। तो इतने सारे मैंने बना लिए हैं और इन्हों को मैं किस तरह से यूज करने वाली हूँ वो आपके साथ जल्दी ही मैं शेयर करने वाली हूँ गाइस। तो ये मेरे बहुत सारे Marigold फ्लावर बन के रेडी हो गए हैं और इन दोनों का कॉम्बिनेशन किस तरह का लग रहा है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप कौन से भी कलर के फ्लावर बना सकते हो, जो भी आपको कलर पसंद हो उस तरीके से बना सकते हो। और मार्केट से जीरो आप जीरो खर्चे में अपने घर को सजा सकते हो, यानी जीरो कॉस्ट में आप अपने घर को सजा सकते हो। यदि आप कुछ भी खर्चा नहीं करना चाह रहे हो तो पन्नियाँ तो ऐसे भी पड़ी रहती है हमारे, इस तरह से हम रखे रखे परेशान हो जाते हैं, कहाँ पे रखे कैसे रखें। तो आप इस तरह का चीज़ बना सकते हो और कबाड़ा भी ख़त्म होएगा और आप, आप अपने घर को भी फ्री में सजा सकते हो गाइस। तो ये हमारा Marigold फ्लावर बन के रेडी हो गए हैं, बहुत ही सुंदर येलो, ऐसे येलो नहीं गाइस, ये ऑरेंज और वाइट में कॉम्बिनेशन में हमारे फ्लावर बने हैं, बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं कॉम्बिनेशन में। तो गाइस इसके मैं यूज़ करने वाली हूँ, अगला वीडियो आपका इसी का आएगा कि मैं इनको किस तरह से यूज करूँगी और अपने घर को किस तरह से सजाऊँगी। तो दिवाली आ गई है तो आप भी अपने घर को सजाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये आइडिया कैसा लगा गाइस। और भी अच्छे अच्छे आइडिया लेने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय एंड टेक केयर।